आप लोगो का सवागत है और आज इस वीडियो में हम उन्बॉक्सिंग करेंगी सैंसीं का गिलेक्सी A8 Star यहां पर सैंसंग का एक अपर मिड़ेंच स्मार्पून है जो रिसेंग इंडिया में लांच किया है जो मेरे सबसे फोन के अंधर फीचर्स आपको बहुत ही कमाल की मिल और जिसके प्राइजिंग यहां पर रखी गई वो है 34999 यानि कि यह 35,000 रुपे की है और Samsung है हमें पता है कि Samsung की pricing यहां पर क्या होती है लेकिन यहां पर unboxing के साथ में आप लोकल इस वीडियो में एक surprise है जहां पर मैं इस वीडियो के अंदर इस वाले फोन का एक giveaway करने वाला हू जी हां आप लोगो यहां पर क्या करना है सबसे पहली शर्थ हमारे चैनल को यहां पर सबस्क्राइब करना है वीडियो को like करना है और नीचे comment करना है Samsung Galaxy 8 से related कि आपको यहां पर इसका कौन सा एक feature पसंद आया है बस कोई भी feature आप बता सकते जो आपको ठीक लगता है लेकिन Samsung 8 आपको mention करना है और कोई भी feature बताना है तो यह giveaway आपको जारा डेमेसी करते हैं और फड़ावर से इसकी unboxing यहां पर जो शुरू करते है अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो जल्दी से subscribe किलीजिए और साथ में यह bell icon भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे latest videos की notification फोन के अंदर आपको यहां पर 6.3 इंच की full HD plus की display मिलती है जो कि यहां पर आप लोग एक super amulet वाली display मिलती है यहां पर display बहुत ही कमाल का है और Samsung की phone के display मुझे बहुत ही पसंद है साथ में को यहां पर इसके ने gaming करो आप यहां पर वीडियो कर देखो वह experience आपको यहां इसके बहुत ही कमाल कोने वाल है यहां पर आप लोगो इसके ने Qualcomm Snapdragon 660 वाला जो प्रोसेसर मिलता है Octa-Core का हाले कि यह प्रोसेसर आपको बहुत ही powerful जो देखने को मिलता है आप इसमें कितने भी high end game के लो प्रोसेसर यहां पर आप लोगो बिल्कुल भी निराश नहीं करे बाते एक 1.7 का एपरेशन मिलता है और सैमसंग इसको बोलता है इंटली कैम जो मुझे देखना पड़ेगा कि सैमसंग इसको ऐसा क्यूं बोला है वह हम आपको टेस्ट करके बताएंगे 24 मेगापिसल की आपको यहां पर सेल्फी मिलती है बहुत ही बड़ी बात है 3700 की आपको थोड़ा सा समननी पड़ेगी तो यहां पर सबसे पहले एक चोटा सा बॉक्स उसमा देखेंगी कुइक स्टाट गाइड आपको यहां पर देखने को मिल रहा है और यहां पर देखेंगे सिम इजेक्टर पीन आपको इसके लिगी हुई है और यहां पर मुझे कहीं बैक केस जो नहीं दिखाए दे रहा है क्योंकि आप देखेंगे फोन आपको बहुत ही कमाल का मिल रहा है फुल मेटल और ग्लास के अंदर आपको यह फोन मिल रहा है तो बहुत ही प्रेमियम आपको यह फोन देखने को मिलता है मतलब आपको बहुत ही स्लिम मिल रहा है और design काफी premium आपको यहाँ पर जो देखने को मिलते हैं तो यह चीज मुझे काफी सही लेगी इस phone की तो यहाँ पर philal case को side में रखते हैं देखते है box में आपको और क्या कुछ मिलता है तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे आपको यहाँ पर इसका और अब हम आते हैं फटापट हमारी phone की तरफ तो यहाँ पर माते हैं मारे phone की तरफ और सबसे पहले यह पीछी की तरफ प्लास्टिक लगी है इसको यहाँ से निकाल देते हैं इस टीकर को भी यहाँ से निकाल लेते हैं तो यहाँ पर फिजिकल होगे बात करें तो फोन के नीचे देखेंगे आपको यहाँ पर USB Type-C port मिलता है 3.5mm audio check आपको एक mic hole और साथ में आपको यहाँ पर speaker output यहाँ पर देखने को मिलता है आप एक SIM का आप एक microSD card या एक SIM card या फिर दो SIM card एक time पर जो वो यूज़ कर सकते है उपर की दरफ आपको कुछ नहीं मिलता है secondary mic hole की placement आपको ओपर की दरफ मिलती है और पीछे देखेंगे तो यहाँ पर आपको dual camera की placement यहाँ पर देखने को मिलती है नीचे LED flash है fingerprint scanner ने Samsung की branding है सामने की दरफ आपको यहाँ पर front facing camera मिलता है notification LED यह पर आपको सारी चीज़े जो देखने को मिल जाती है और यहाँ पर फटाफ़र से इस phone को बूट करते है और यह दिखेंगे मैं अपहले से on करके रखा था तो मैं यहाँ पर फटाफ़र से जो वह setup करते हैं और जैसी setup होता है मैं आपको इसके बारे में और विजयों बता रहता हूँ तो यहाँ पर हमने जो phone को successfully setup कर दिया है और बूट कर दिया है और आप सबसे पहले आपको बहुत ही कमाल का मिलता है एक Super AMOLED डिस्प्ले जो Samsung की फोन की डिस्प्ले के लिए मैं आपको ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले हम जाते फोन की settings मे और नीचे जाते हैं about phone में और यहाँ पे android version की बात करते हैं तो software information में और android oreo आपको out of the box मिलता है और Samsung experience आपको मिलता है जिसके द्वारा आप बहुत सारी चीज़े कस्टमाइज कर सकते हैं यहाँ पे आपको fingerprint scanner face unlock दोनों मिलता है तो fingerprint scanner की अगर मैं accuracy की बात करता हूँ तो वह काफी उपर हो गया है phone की size के साब से तो मैं अपने हाथ को जो यहां रखता हो ताब देखेंगे यहां पर fingerprint scanner होता तो सही होता था लिगी नहीं बहुत उपर करता तो उगली को उचा करके आपको करना पड़ता है face unlock मिलता है मैं आपको एक बार फिर से दिखा रहेता हू आपको यहां पर प्रेस करना है उसके द्वारा आप यहां पर इस फोन में फूल ग्राफिक्स के अंदर तो बहुत यह अच्छा चल रहा था बिना को लैक के तो यहां पर आप लोग को गेमिंग के अंदर इस फोन में जो वो कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा और यहां पर अगर मैं फाइनली बात करता हूँ उस फोन की कैमरे की रिर फेसिंग आपको 16 प्रस 24 मेगापिसल के कैमरा मिलता है इंटली कैम समसंग उसको बोलता है बहुत ही कमाल के पिच्चेस यहां पर मुझे जो देखने को मिले आपको f1.7 का अपरचर मिलता है वैसे बहुत सारे फीचेस मिलते है आपको श्टिकर मोड मिलता है आपको लाइफ फोकस मिलता है और यह सारे AI ब्यूटिफिकेशन मोड अब अबर वगेरे की चीज़ा आपको मिलते है नाइट में बहुत ही अच्छे इसने हो पिच्चेस लिया है कलर भी काफी अच्छे है इस फोन की कैमरे के रियर फेसिंग के है तो रियर फेसिंग का camera इसका बहुती कमाल का मुझे लगा है आपको अग filmे चाही तो a đội करते सही मिलता है बैटरी आपको काफी लाच मिल रही ए अब को यहां पर गिववे के इंडर करने के लिए बता दिया हूं आप जाके झाल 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 झाल